दोस्तों नमस्कार। CGPSC प्री के बाद अब आप मेंस की तैयारी में लगे होंगे, तो Competition Community भी आपके हित में हमेशा लगा ही रहता है, आपके हित के बारे में ही सोचता है। तो इसी कड़ी में जो मेंस की तैयारी में कुछ योगदान हमारा भी हो अगर, तो ये अच्छी बात है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए अच्छा उत्तर कैसे लिखें, Competition Community की तरफ से बहुत सारे ऐसे वीडियोस आपके पास पहुंचे हैं। उसी कड़ी में मैं मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और Polity से संबंधित जो क्वेश्चन हैं जो आए हुए हैं उस पर भी हम चर्चा करेंगे, साथ ही साथ जो क्वेश्चन बन सकते हैं उस पर भी हम चर्चा करेंगे। और ध्यान ये रखना है दोस्तों कि जो सब सब्जेक्ट है यानी ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, आपके आपके जो सिलेबस है वो जीएस के एक पार्ट के तौर पे है ना। तो प्रश्न का स्वरूप बहुत ज़्यादा डीप, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं रहेगा, बहुत टफ नहीं रहेगा, आसान से क्वेश्चन होंगे और कॉमन तरीके से एक प्रशासन से संबंधित जो चीज़ें हैं उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन होंगे। इसलिए हम कोशिश यही करेंगे कि जो क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हीं पे ही हम चर्चा करें और उसी कड़ी में हम आज आगे बढ़ते हैं और इसमें कुछ सामान्य सी बातें करते हैं ताकि यहाँ से अगर प्रश्न जैसे लोक प्रशासन क्या है, प्रबंधन क्या है, प्रशासन और प्रबंधन में क्या अंतर है, ये कॉमन से क्वेश्चन है। तो आज शुरुआत में हम इसी पे ही चर्चा करते हैं ताकि यहाँ से ऐसा कोई क्वेश्चन बन जाए तो आप आराम से उसको लिख सकें। और दूसरी बात यह है कि दोस्तों मौलिकता के साथ लिखें, समझ के लिखें, अपनी भाषा में लिखें, रटी हुई बातें ना लिखें, रेडीमेड आंसर के चक्कर में ना पड़े, है ना। समझिए, पेन कॉपी लेकर के बैठिए और जो भी चीज़ समझाई जा रही है, जो भी पॉइंट्स बताए जा रहे हैं, उन सारे पॉइंट्स को आप नोट डाउन करिए और वो सारे आपके बहुत काम आने वाली चीज़ें होंगी, है ना। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रशासन है क्या चीज़ भाई, प्रशासन क्या है, ठीक है, ए टू जेड इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। प्रशासन अगर हम ये कहते हैं कि लैटिन भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का शब्द है एड प्लस मिनिस्टेयर, है ना, एड प्लस मिनिस्टेयर। इसका मतलब होता है क्या, व्यवस्था करना या देखभाल करना, है ना। इसका मतलब होता है व्यवस्था करना या फिर देखभाल करना, ठीक है, देखभाल करना, ठीक। तो व्यवस्था करना, देखभाल करना, जाहिर सी बात है कि किसका करना है व्यवस्था, किसके लिए देख, किसका देखभाल करना है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ पे पब्लिक शब्द अगर जुड़ जाता है तो ये क्या है, पब्लिक के लिए है। और ध्यान ये भी रखना है कि पब्लिक शब्द अपने आप में बड़ा व्यापक अवधारणा है, जिसमें क्या है, जिसमें आम जनता तो आती ही है, जनता आपकी पब्लिक जो आती ही है, और प्लस यहाँ पे गवर्नमेंट यानी आपकी सरकार भी इस शब्द में शामिल हो जाती है। मतलब जैसे आपने देखा होगा कि पी एस पब्लिक सेक्टर यूनिट्स जो है ना, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पब्लिक लिखा हुआ है तो उसका मतलब ये हुआ कि वो गवर्नमेंट का है, ठीक है ना, और पब्लिक का मतलब जनता है ना, दोनों चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है, व्यवस्था करना, देखभाल करना किसका भाई, पब्लिक का यानी आम जनता का, किसके द्वारा, जनता का, गवर्नमेंट के द्वारा, है ना। गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट का जो मूर्त रूप है वो है क्या, प्रशासन है। प्रशासन मतलब क्या हुआ, मूर्त रूप का मतलब जो कॉन्क्रीट फॉर्म है वो क्या हुआ है गवर्नमेंट का, वो एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है। मतलब क्या हुआ कि जो आपकी सरकार है वो तो नीतियाँ बनाती है, लेकिन उसको व्यवहारिक ज़मीन जो प्रदान करता है वो कौन करता है, प्रशासन करता है, इसलिए उसको सरकार का मूर्त रूप कहा जाता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखने वाली बात यह है, ये जो शब्द बोले जा रहे हैं इसको भी ध्यान में रखिएगा, हो सकता है कि इस पे भी कोई ऐसा प्रश्न बना दे, अगर आप शब्द अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप जानते हुए भी हो सकता है आप आंसर गलत लिखें, है ना, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। चलिए, इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रशासन है वो क्या करता है भाई, लोगों के लिए देखभाल करता है, लोगों की व्यवस्था करता है, है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है कि इससे अगर हम इसको थोड़ा सा और अगर खोल करके लिखें तो क्या होगा भाई, ये होगा कि जो प्रशासन है उससे क्या कि, कि, किस तरीके की बात समझ में आती है, इस तरह की बात समझ में आती है कि ये एक सहयोगी, सहयोगी यानी कोऑपरेटिव और सामूहिक कार्य है, कलेक्टिव है ना, ठीक। सहयोगी सामूहिक यानी कोऑपरेटिव कलेक्टिव एफर्ट है, प्रयास है जो किसी निश्चित उद्देश्य को पूरा करने के लिए किया जाता है ना। निश्चित उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव है ना, उद्देश्य या गोल जो भी कहना चाहें आप, निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए क्या है, किया जाता है। किस तरीके से किया जाता है, सहयोगी रूप से और सामूहिक रूप से, है ना। यानी प्रशासन में एक दो आदमी तो होते नहीं है, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर होता है ना, बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे विशेषज्ञ होते हैं, तरह तरह के वहाँ पद होते हैं ना, तो वो सभी मिल करके क्या करते हैं, काम करते हैं। क्यों काम करते हैं, किसी निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जब सहयोगी सामूहिक प्रयास और किसी निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किया जाता है, हम प्रशासन इसको कह रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये चीज़ जो है वो कहलाती है ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन कहलाती है यानी संगठन कहलाती है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि प्रशासन क्या है, एक प्रकार का संगठन है ना, ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ तक बात क्लियर हो रही है, है ना। तो यहाँ पे ये जो चीज़ आपने समझी है इसको आपको नोट करना है। प्रशासन क्या है, लैटिन भाषा का शब्द एड प्लस मिनिस्टियर से निकला है और इसका मतलब होता है व्यवस्था करना, देखभाल करना। इसमें पब्लिक शब्द जुड़ जाता है तो इसका मतलब ये है कि उसमें जनता और सरकार दोनों आ जाती है और सरकार का जो मूर्त रूप है वो प्रशासन है, जो सरकार के द्वारा तय की गई जो लक्ष्य है, जो नीतियां हैं, उसको क्या है, प्राप्त करने के लिए सहयोगी सामूहिक रूप से प्रयास दर्शाता है। अर्थात इस रूप में अगर हम कहें प्रशासन, तो प्रशासन क्या है, एक प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है ना। तो यहाँ तक बात समझ में आ गई है। तो ऑर्गेनाइजेशन की जब बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की जब बात करते हैं हम, तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब जो अभी हम, हम लोगों ने समझा कि एक निश्चित उद्देश्य होगा और निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए सहयोगी सामूहिक प्रयास होगा वहाँ पे, है ना। तो इससे ऑर्गेनाइजेशन का पता चलता है और इसका मतलब क्या हुआ, ये प्रशासन क्या है, एक प्रकार का संगठन है, ठीक है ना। ध्यान रखने वाली बात ये है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ को समझिए आप, थोड़ा सा अगर कहते हैं कि आंसर क्रिएटिव होना चाहिए ना, तो ध्यान रखिएगा कुछ अच्छा आपने कोई पिक्चर ड्रॉ किया है, कुछ इस तरीके का ग्राफ बनाया है, तो वहाँ पे ज़रूर क्या होगा, आपको जो बाकी लोग हैं उनके आंसर से आपको ज़्यादा आंसर नंबर मिलेगा, है ना। तो ऐसी कोई चीज़ें आपके दिमाग में अगर आ रही हैं तो आप उसको बनाते चलिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो प्रशासन की अगर हम बात करते हैं तो प्रशासन में ध्यान रखना है आपको, इसका जो संरचनात्मक पक्ष है, है ना, प्रशासन का संरचनात्मक पक्ष की बात करें हम तो ये क्या है, संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है ना, संगठन है। संरचनात्मक का मतलब स्ट्रक्चरल जिसको कहते हैं ना, संरचना समझते हैं किसी भी चीज़ की एक संरचना, जैसे आपका घर ही है, मकान बना तो उसका एक स्ट्रक्चर है ना, उसी तरीके से प्रशासन के जब संरचनात्मक पक्ष की बात करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, हम संगठन की बात कर रहे हैं ना। और दूसरा, जब प्रशासन का हम क्रियात्मक पक्ष की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा, क्रियात्मक पक्ष की बात करते हैं यानी ऑपरेशनल पार्ट की बात करते हैं तो ये क्या होता है, मैनेजमेंट या प्रबंधन, है ना, प्रबंधन, ठीक, प्रबंधन। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पे देखिए प्रशासन के अंतर्गत संरचनात्मक पक्ष की बात कर रहे हैं तो संगठन की बात कर रहे हैं, और ऑपरेशनल अगर एस्पेक्ट की बात कर रहे हैं ना, क्रियात्मक पक्ष की बात कर रहे हैं तो हम प्रबंधन यानी मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। और ध्यान रखिएगा कि इन दोनों के बीच में क्या होती है, इंटरडिपेंडेंसी होती है ना, मतलब अंतः परस्पर निर्भरता होती है, ठीक है, इंटरडिपेंडेंसी है ना, डिपेंडेंसी होती है इन दोनों के बीच, अंतः परस्पर निर्भरता हिंदी में कहते हैं उसको। तो इस तरीके से क्या है, आप इस पिक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपसे क्या है पूछ रहा है कि प्रशासन प्रबंधन में क्या डिफरेंस है या प्रशासन प्रबंधन में क्या संबंध है, तो ये सभी चीज़ों का उत्तर जो है आपको इस तरीके से मिलेगा। अंतर में यह है कि संरचनात्मक पक्ष में संगठन और क्रियात्मक पक्ष में प्रबंधन की बात करते हैं। लेकिन अगर ये कहा जाए कि संबंध क्या है भाई, तो प्रशासन के अंतर्गत ही इसकी बात हो रही है, इसका मतलब संबंधित तो स्वाभाविक तौर पर है ही, है ना। चलिए हम थोड़ा सा और समझते हैं, आगे चलते हैं। चलिए हम थोड़ा समझते हैं, आपको यहाँ से एक पिक्चर ऐसे ड्रॉ कर लेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है ना। तो ये क्या है, हम एक ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर बना रहे हैं और ऑर्गेनाइजेशन में ये क्या है आपका एडमिनिस्ट्रेशन है, सबसे शीर्ष पे है ना यहाँ पे, ठीक है। और उसके नीचे क्या है आपका मैनेजमेंट है, बहुत अच्छे समझ से चलिएगा, है ना। इसके नीचे क्या है, सुपरविजन है, यानी पर्यवेक्षण जिसको कहते हैं ना, सुपरविजन है, ठीक है। और इसके नीचे शॉप लेवल है, यानी कार्यशाला स्तर है। शॉप लेवल यानी कार्यशाला स्तर, मतलब ये है कि जहाँ पे प्रोडक्शन होता है, जहाँ से अगर मान लीजिए कोई सर्विस देने वाला कोई अगर ऑर्गेनाइजेशन है, कोई जैसे क्या कह सकते हैं, जन कल्याण वाला कोई अगर मान लीजिए वहाँ विभाग है, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे मान लीजिए कि जनता के करीब जा कर के वहाँ पे जन कल्याण का कोई काम किया जा रहा है, तो वहाँ पे क्या कहलाएगा वो वो डिलीवरी का लेवल कहलाएगा। मतलब ये वाला स्तर है आपका, ठीक है ना। जनता के पॉलिसी जो है आपके यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन में बन गया। मैनेजमेंट यानी प्रबंधन जो है उसके नीचे आता है, और सुपरविज़न यानी एक प्रकार से कह सकते हैं कि वर्क प्रोग्रेस जो होता है ना, यानी कार्य प्रगति की देख रेख करना, है ना, तो ये सब चीज़ें हैं। शॉप लेवल जहाँ पे डिलीवरी होती है या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन फैक्ट्री वाला है अगर, तो वहाँ प्रोडक्शन होता है ना, तो एकदम जहाँ पे एकदम एक्चुअल में स्तर पे जहाँ पे काम होता है वो आपका शॉप लेवल होता है, ठीक। तो ये चीज़ है क्या आपका स्ट्रक्चर है एडमिनिस्ट्रेशन का, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। तो यहाँ पे ध्यान रखना है ये कि ऑर्गेनाइजेशन, इससे पहले भी कुछ चीज़ें आपके मन में सवाल इस तरीके का उठ सकता है, इसलिए मैं उसको थोड़ा क्लियर करना चाहूँगा कि जैसे देखें आप क्या कि अगर हम कहते हैं नीति नीति निर्माण है ना, नीति निर्माण, ठीक है, ठीक, नीति निर्माण, और दूसरा है उसका क्रियान्वयन, ठीक है। तो क्रियान्वयन की बात करें तो ये नीति निर्माण जो होता है वो कहाँ पे होता है, गवर्नमेंट के लेवल पे होता है, ठीक है, गवर्नमेंट करती है पॉलिसी मेकिंग, ठीक। और यहाँ पे क्या है, इसको लागू करने वाला जो काम होता है वो कौन करता है, एडमिनिस्ट्रेशन करता है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन करता है। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पे नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन का मतलब ये हुआ कि जो आपकी सरकार है, जैसे अभी मोदी जी की सरकार है अगर, तो वो क्या कर रहा है, पॉलिसी मेकिंग काम कर रहा है, और जो एडमिनिस्ट्रेशन है सभी, चाहे स्टेट लेवल पे हो चाहे सेंट्रल लेवल पे हो, कोई भी हो, एडमिनिस्ट्रेशन जो है क्या कर रहा है, उसको लागू करने का काम कर रहा है। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि एडमिनिस्ट्रेशन के स्तर पर जब बात करते हैं तो ये क्या है आपका क्रियान्वयन का, यानी इम्प्लीमेंटेशन का क्या है, ये एक आ, काम करता है। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करते हैं तो एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पे भी क्या होता है, इस तरीके का डिफरेंस मिलता है कि ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन जो शीर्ष पे होता है ये क्या करता है, संगठन के लक्ष्य तय करता है, यानी संगठन के एक प्रकार से नीति तय करता है, और उसके नीचे जो मैनेजमेंट है वो क्या करता है, उसको लागू करता है। लागू करता है मतलब क्या हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन संगठन के स्तर पर क्या कर रहा है, निर्माण का काम कर रहा है, डिसीजन मेकिंग काम कर रहा है, और मैनेजमेंट क्या कर रहा है, उसको लागू कराने का काम कर रहा है, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन का अंतर जो है गवर्नमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन के बीच ही नहीं है, बल्कि क्या है आपके एक ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे यानी एक एडमिनिस्ट्रेशन के स्तर पे भी आके आप देखेंगे तो यहाँ भी क्या है, ये निर्माण यानी या डिसीजन मेकिंग कर रहा है, लक्ष्य तय कर रहा है, और मैनेजमेंट उसको क्या कर रहा है, लागू कर रहा है ना। तो इस माइक्रो लेवल पर भी आके नीति निर्माण और नीति क्रियान्वयन का अंतर देख सकते हैं आप। खैर चलिए यहाँ पे समझ सकते हैं आप कि यहाँ पे पहला अंतर जो हुआ वो क्या हुआ, अगर इस तरह प्रशासन लिखे हम, इस तरह प्रशासन लिखें और इधर प्रबंधन लिखें, तो इसका मतलब अंतर क्या हुआ भाई, प्रशासन संगठन के स्तर पर लक्ष्य निर्धारण का कार्य करता है, ठीक है ना, और आपका प्रबंधन क्या करता है, उसके क्रियान्वयन का काम करता है, ठीक। एक पहला अंतर हो गया, ठीक है। दूसरा जो है, इसका संबंध संगठन के स्तर पर क्या करना है से होता है ना, यानी क्या, क्या से इसका संबंध होता है, और इसका कैसे, कैसे से संबंध होता है, यानी कैसे इस काम को किया जाए, किस तरीके से किया जाए, है ना, तो ये चीज़ें होती हैं। इसके अलावा अगर हम कहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में टॉप लेवल पे ये है, इसके अंडर में मैनेजमेंट अगर आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, प्रशासन अधिक व्यापक अवधारणा है ना, व्यापक अवधारणा है, और ये अपेक्षाकृत क्या है, संकुचित अवधारणा है, ठीक है, संकुचित अवधारणा है, ठीक। <clears throat> अगर हम प्रशासन के बारे में बात करें तो ये हमेशा निर्णय लेने से संबंधित होता है, ये प्रक्रिया हमेशा चलती ही रहती है ना। कहीं पे अगर मान लीजिए इम्प्लीमेंटेशन भी कर रहे हैं अगर, तो वहाँ भी क्या होता है कि कहीं कोई गड़बड़ होता है तो वहाँ से जो भी इनपुट मिलता है, वही फीडबैक मिलता है, वो सारी चीज़ों को लेकर के फिर से क्या करते हैं, एक सुधार के रूप में उसमें फिर से बदलाव करके फिर से लागू किया जाता है ना। इसका मतलब क्या है कि प्रशासन से एक निरंतरता का बोध होता है ना। यहाँ पे लिख लेते हैं प्रशासन और इधर लिख लेते हैं प्रबंधन, है ना, प्रबंधन, ठीक। तो प्रशासन में चौथा पॉइंट जो होगा वो क्या होगा, प्रशासन जो है वो एक इससे निरंतरता, कंटिन्यूटी है ना, निरंतरता का बोध होता है। और प्रबंधन की बात अगर करें हम तो प्रबंधन का संबंध किससे हो जाएगा, कैसे किसी काम को करना है ना भाई, कैसे किसी काम को करना है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रबंधन एक प्रकार का क्या है, एक तरीके का आर्ट हो गया ना। जैसे मान लीजिए क्या है कि अगर एक मूर्तिकार है तो वो मूर्ति जो बनाता है वो अपने अंदाज में बनाता है, दूसरा मूर्तिकार है वो अपने अंदाज में बनाता है, है ना। तो अब इसका मतलब ये है कि एक तीसरा भी होगा जो सोचेगा कि इसको और कैसे हम बनाएं कि उन दोनों से भी बेहतर हो जाए, है ना। तो वो बहुत ज़्यादा मेहनत करेगा, बहुत सारे कुशलता लेकर के आएगा, खूब अनुभव इकट्ठा करेगा, तरह तरह की टेक्निक सीखेगा, है ना, खूब प्रैक्टिस करेगा, और उसके बाद फिर क्या होगा कि वो और ज़्यादा बेहतर कलाकार, आर्टिस्ट बन के उभरेगा और उस मूर्ति को जो बनाए, जो पहले जो लोग बनाए हैं उनसे भी कई गुना ज़्यादा बेहतर बना लेगा, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम प्रबंधन की बात कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं क्या है, अगर आर्टिस्ट की बात कर रहे हैं, यानी आप इस तरीके से समझिए कि कोई प्रशासनिक अधिकारी काम करने का उसका तरीका कुछ अलग होता है, किसी दूसरे का और दूसरे तरीके से होता है। कुछ प्रशासनिक अधिकारी ऐसा काम कर करके गुजर जाते हैं जिनको कि लोग हमेशा के लिए याद करते हैं, है ना। कुछ लोग जो हैं वो इतना अच्छे से काम करते हैं कि बाकी लोग सोच भी नहीं पाते हैं कि इतने अच्छे से भी ये काम हो सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रबंधन अगर कैसे से संबंधित हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि एक प्रकार का आर्ट है कि कैसे इस काम को किया जाए ज़्यादा अच्छे तरीके से, ताकि ज़्यादा प्रभावशाली और ज़्यादा एफिशिएंट जो है हमको रिजल्ट मिले इसका, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि प्रबंधन की बात करते हैं तो ये क्या है, इसका संबंध ज़्यादातर क्या है, कैसे से है, अर्थात कला से है, कैसे इस काम को किया जाए, ज़्यादा बेहतर से बेहतर किया जाए। उसी तरीके से जैसे एक कलाकार करता है, है ना, बहुत सारी कुशलता अनुभव इकट्ठा करता है, ट्रेनिंग लेता है, उसके बाद उस काम को और अच्छे से करता है। तो यहाँ प्रबंधन की भी पूरी ट्रेनिंग होती है और उसको भी क्या है, अनुभव के साथ कुशलता उसकी बढ़ती जाती है और बाद में चल करके आप देखेंगे क्या कि बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है। इसलिए आपने देखा होगा कुछ लोग जो हैं बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों में सीईओ के पोस्ट तक भी पहुँचे हैं, तो उनके अंदर क्या होता है, यही प्रबंधन यानी मैनेजमेंट की जो आर्ट होता है, कला होती है, वो ज़बरदस्त होता है। इसीलिए क्या है कि वो बहुत ऊंचाई पहुंच जाते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, प्रशासन से निरंतरता का बोध होता है। निरंतरता का बोध होने का मतलब क्या हुआ, हम कोई भी चीज़ नीति बनाए और उसके बाद उसको लागू किए, लागू करने के बाद कुछ समस्याएं आ रही हैं, कुछ कठिनाइयाँ आ रही हैं, जो भी चीज़ें हो रही हैं, उसके बाद फिर हम एक इनपुट हमको मिला, उसके बाद उसके में फिर सुधार किए, फिर उसमें कुछ क्या किए, सुधार करके हम उसको फिर से लागू किए। इसी तरीके से प्रक्रिया चलती रहती है, प्रशासन काम हमेशा ये चलता रहता है। तो इसका मतलब प्रशासन का जो संबंध है वो निरंतरता से, या प्रशासन निरंतरता का बोध कराता है, कंटिन्यूटी, कंटिन्यूम का। और प्रबंधन जो है वो क्या है, कैसे किसी काम को कर रहा है, तो वहाँ पे क्या है वो कला शब्द का बोध कराता है। तो मेरे समझ से खास का जो अंतर है प्रशासन और प्रबंधन में वो आपके सामने आ चुका है और आप अपने शब्दों में इसको अगर लिखना चाहें तो बहुत आसानी से लिख सकते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर प्रशासन और प्रबंधन की बात करें, थर्टी वर्ड्स में पूछ रहा है कि सिक्सटी वर्ड्स में पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, ये चीज़ें जो है वो बताती हैं कि हमको कैसे लिखना है इस चीज़ को। जैसे थर्टी वर्ड में ही अगर लिखना है तो प्रशासन और प्रबंधन का अंतर अगर लिखना होगा तो क्या लिखेंगे आप, प्रशासन का मतलब क्या हुआ और प्रबंधन का मतलब क्या हुआ, है ना। संगठन के स्तर पर, शीर्ष स्तर पर प्रशासन होता है जो क्या है, लक्ष्य से संबंधित होता है, लक्ष्य निर्धारण संबंधित होता है। वहीं प्रबंधन जो है उस लक्ष्यों को कैसे प्राप्त करना है इससे संबंधित होता है। ये क्या होगा थर्टी वर्ड्स में। सिक्सटी वर्ड में आप इस तरीके से पॉइंट पॉइंट में चीज़ें लिख सकते हैं, या फिर इससे ज़्यादा अगर पूछता है, हंड्रेड वर्ड्स में पूछता है तो ये सारी चीज़ें देने के बाद कुछ एग्जाम्पल भी आपको देना पड़ेगा, कुछ चीज़ें और बतानी पड़ेंगी। जैसे वर्तमान दौर वैश्वीकरण उदारीकरण का है, है ना, तो वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में प्रशासन से ज़्यादा प्रबंधन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। वैसे भी अगर अमेरिका की हायरार्की देखेंगे आप तो वहाँ पे हायरार्की में सबसे ऊपर जो होता है वो मैनेजमेंट ही होता है, उसके नीचे एडमिनिस्ट्रेशन आता है, है ना। तो इस चीज़ को समझिएगा, खैर हम इस पर बात करेंगे बाद में, लेकिन आपको ये सारी बातें जैसा प्रश्न पूछ रहा है, कितने वर्ड्स में पूछ रहा है, वो सारी चीज़ें तय करेंगे कि आपको उसमें क्या लिखना है ना। तो ये सब चीज़ ध्यान रखना है। अगर मान लीजिए हम थोड़ा सा उस पर बात कर लें, उसके बाद थोड़ा सा और चीज़ें हम देखते हैं इसमें। जैसे आप इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा कि <clears throat> वर्तमान जो दौर जो है वो किसका है, एलपीजी का है, यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, मतलब वैश्वीकरण उदारीकरण का दौर है ये, है ना। तो वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में हम क्या देखते हैं कि जो मार्केट है वो पूरी दुनिया का क्या हो गया है, अब एक दूसरे से जुड़ चुका है। अब ये कहना चाहिए कि थोड़ा सा एक जो देश है वो क्या है, अब सीमा विहीन होते जा रहे हैं ना। मतलब ये है कि खुली एकदम अर्थव्यवस्था हो रही है। तो खुली अर्थव्यवस्था में क्या होगा, खुली अर्थव्यवस्था में क्या होगा, सभी देशों से क्या होंगे, मार्केट में सारे सामान, मान लीजिए ए नाम का कोई प्रोडक्ट है, ए नाम का प्रोडक्ट जो है सभी देश जो है वो मार्केट में उतारते हैं। अब ये बताइए आप कि ये ए नाम का जो प्रोडक्ट है वो क्या होगा, एक विकल्प के तौर पे होगा किसके पास, जो लोग हैं, जो है ना उपभोक्ता है, उनके पास एक विकल्प के तौर पे होगा। और ध्यान रखने वाली बात है कि इसको चाइना भी बना रहा है, इंडिया भी बना रहा है, अमेरिका भी बना रहा है, कई सारे देश इस तरीके से बना रहे हैं ना। तो यहाँ पे क्या है, ये जो बिकेगा इसकी सबसे ज़्यादा सेलिंग जिसकी होगी, इसका मतलब ये हुआ सबसे ज़्यादा वही कमाई करेगा, सबसे ज़्यादा वही आगे बढ़ेगा, है ना। और जिस देश की कंपनी होगी जाहिर सी बात है उसको टैक्स भी बहुत सारा उस पर मिलेगा। तो यहाँ पे क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उसी का बिकेगा जिसकी क्वालिटी क्या होगी, बहुत अच्छी होगी, और साथ ही साथ उसकी कॉस्ट जो होगी वो भी क्या होगी, बहुत कम होगी, है ना। जो उसका प्राइस होगा वो भी बहुत कम होगा। तब जा कर क्या होगा कि वो चीज़ें जो है वो क्या बताती हैं, क्योंकि उसकी सेलिंग सबसे ज़्यादा होगी, है ना। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर हम ये कहते हैं कि ये चीज़ जो है हमको अच्छी क्वालिटी के साथ कम से कम लागत में अगर लाना है तो यहाँ पे क्या करना होगा भाई, हमको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा कि कैसे हम इस प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट में बिकने वाला बना दें, है ना। कैसे, है ना, यानी कैसे जब भी बात करेंगे तो हम किसकी बात करेंगे, मैनेजमेंट की बात करेंगे ना। तो यहीं पे क्या होता है, मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो क्या करता है कि लागत को कम करने की कोशिश करता है ना भाई। यहाँ पे क्या है, मार्केट में अगर बात करें हम तो ये अगर मान लीजिए कोई अगर दस रुपये का सामान अगर बिक रहा है तो हमको ज़्यादा अगर सामान को बेचना है तो हम आठ रुपये में बेचने लगेंगे, है ना। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपकी लागत भी क्या है, आठ रुपये ही आई है। आठ रुपये में खरीद के आठ रुपये में बेचेंगे कोई फ़ायदा नहीं होगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपने इसको क्या है आठ रुपये में बनाया है और सात रुपये में बेचने लगे, तब आपका ज़्यादा बिकेगा। तो ऐसे कंडीशन में आप बर्बाद ही होंगे, आपका सामान बिकेगा भले ही ज़्यादा, लेकिन आपको कोई भी उसमें कमाई नहीं हो रही है, अर्निंग नहीं हो रही है ना। तो इसलिए जब हम बात करते हैं क्या कि हमको लाभ भी कमाना है, और लाभ तभी कमाया जा सकता है जब ज़्यादा से ज़्यादा हमारा प्रोडक्ट बिके, है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि इसके लिए फिर कैसे, है ना, ये हाउ टू वर्क ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि यही जो है वो मैनेजमेंट है ना। मैनेजमेंट का इसका मतलब क्या हुआ भाई, <coughs> मैनेजमेंट का मतलब अगर अपनी भाषा में मान लीजिए जैसे प्रबंधन का भी अगर आपसे परिभाषा अगर तीस तीस शब्दों में पूछ लेता है तो उसको आप कैसे लिखेंगे, आप इस तरीके से लिखेंगे कि इसको अगर समझ गए हैं आप तो इस तरीके से लिखेंगे कि मैनेजमेंट यानी प्रबंधन काम करने का वह विशेष तरीका है जिसके माध्यम से हम जो लागत है उसको कम से कम कर दें, है ना, कम से कम ला, लागत को कर दें और लाभ को अधिकतम कर दें, है ना। यानी काम करने का वह तरीका जो लागत को कम से कम करता है और लाभ को अधिकतम कर देता है, उसी को ही हम क्या कहते हैं, उसी काम करने के तरीके को ही क्या कहते हैं, मैनेजमेंट कहते हैं, प्रबंधन कहते हैं, है ना। ये आपका क्या है, एक ये एक पूरा अपनी भाषा में आपका एक परिभाषा हो गई प्रबंधन की, है ना। तीस वर्ड में लिखते हैं तो मुझे लगता है कि अच्छी बात होगी, है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आज के दौर में वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में गला काट प्रतिस्पर्धा है, वहाँ पे क्या है, लागत को कम से कम करके हम तभी लाभ को अपने बढ़ा सकते हैं, तभी कोई देश जो है वो क्या है, अंतर्राष्ट्रीय जो प्रतिस्पर्धा है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सशक्त तरीके से अपने आप को बचा के रख पाएगा और आगे ले जा पाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि आज सबसे ज़्यादा जो कैसे इसी काम को किया जाए इस पे सबसे ज़्यादा जोर दिया जा रहा है ना। तो ऐसा नहीं है कि ये कि सिर्फ मार्केट वाली चीज़ें ही हैं, ऐसे भी देख लीजिए आप कि अगर आप प्रशासनिक अधिकारी हैं, बहुत सारे जन कल्याण के काम करते हैं आप, तो आपको जन कल्याण के काम करने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि अब ये सोचें हम कि कैसे इस काम को करें कि हमारी लागत कम से कम हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जन कल्याण हो जाए, है ना। तो ये भी क्या है, एक तरीके का एक तरीके का मैनेजमेंट है, यानी प्रशासन करना एक कला है, इस बात को दर्शा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि प्रशासन और प्रबंधन और दोनों के बीच में जो अंतर है, और वर्तमान दौर में आज क्या है, वैश्वीकरण उदारीकरण का दौर है और दुनिया भर में बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धा है। ऐसे में क्या है, सरकार को अपने संसाधनों को बचाने के लिए भी क्या करना पड़ेगा, मैनेजमेंट का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ेगा, यानी ज़्यादा से ज़्यादा कुशलता लानी पड़ेगी, है ना, प्रशासनिक अधिकारियों में। और साथ ही साथ अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाज़ार की बात करें हम, वहाँ भी हम अपने अगर लाभ को बढ़ाना चाहते हैं, अपने देश को मजबूत मजबूती प्रदान करना चाहते हैं अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, तो वहाँ पे भी क्या है, अपने मैनेजमेंट को हमको बहुत ज़्यादा बेहतर करना पड़ेगा। इसलिए आज के दौर में प्रबंधन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। इसलिए कहते हैं कि आज का दौर प्रबंधनवाद का है ना, प्रबंधनवाद का है, मैनेजरियलिज्म जिसको कहते हैं उसका है दौर है। तो ये चीज़ें क्या है, आप अपने आंसर में, यानी सौ शब्दों में पूछ रहा है या एक सौ पच्चीस शब्दों में पूछ रहा है, तो ये सारी चीज़ें आप उसमें लिख करके अपने आंसर को कंक्लूड करेंगे, ठीक है ना। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो भी चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा था मैंने आपको समझा दिया है। ये बात और है कि आपको कम समझ में आया हो या पूरी तरह से समझ में आ गया हो, नहीं समझ में आया है तो बार बार इसको देखिएगा, वीडियो को वीडियो को देख करके समझने की कोशिश कीजिएगा और ख़ास तौर पे पेन और कलम, जो पेन और कॉपी लेकर बैठिएगा ताकि आप सारे पॉइंट्स को लिख सकें और अपनी भाषा में इस चीज़ को लिख सकें, ठीक है। तो चलिए फिर हम अगले वीडियो में मिलते हैं और इससे आगे फिर अगला कोई टॉपिक होगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा आपका, उसी पे हम चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं जल्दी, धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।